नमस्कार दोस्तों, Electrical Zindagi में आपका स्वागत है। दोस्तों लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बात किया था electrical quantities and their measuring instruments and basic terms के बारे में बात किया था। आशा करूँगा आपने वीडियो को देखा है और वीडियो आपको पूरी तरीके से समझ में आई है। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझसे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे या तो फिर इंस्टाग्राम या फेसबुक आईडी पे पूछ सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आप Whatsapp Group और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा for B T U P further notification. Okay, तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये लेक्चर नंबर टू होने वाला है और आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे types of error in measuring instruments, मतलब कि जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनमें कितने प्रकार की एरर हो सकती है। तो बेसिकली यहाँ पे मैं आपको एक ट्री डायग्राम शो कर रहा हूँ। इस ट्री डायग्राम को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, आप इसे समझने की कोशिश करिएगा, बाकी मैं इसे विथ एग्जांपल आपको एक्सप्लेन करूँगा। यहाँ पे लिखा हुआ है types of error in measurements, मतलब कि जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनमें कितने तरीके की एरर्स हो सकती है। तो ये बेसिकली थ्री टाइप्स की एरर में डिफाइंड होता है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा हाइड कर देता हूँ जिससे आप अभी नीचे देख कर के ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होइएगा। जो एरर्स होती हैं हमारी मेनली थ्री टाइप्स की होती हैं। पहला होता है ग्रॉस एरर, सेकेंड हैंड होती है हमारी Measurement एरर और तीसरी क्या होती है हमारी ब्लंडर एरर। ठीक है, जो ग्रॉस एरर होती हैं वो हमारी एरर्स इस तरीके की होती हैं। अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो ये जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं इनके वजह से ये हो जाती हैं एरर कैल, या फिर आप ये कह सकते हैं जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं इनको अगर यूज़ करते समय थोड़ा सा तिरछा रख गया या तो फिर अप एंड डाउन वगैरह के कारण ये ग्रॉस एरर हो जाती हैं। और मेजरमेंट्स एरर को मैं अभी आगे चल करके डिफाइन करता हूँ। ब्लंडर्स एरर्स क्या हो जाती हैं, जैसे कि अभी आपको क्या कहा कि मैंने एक रीडिंग लेने के लिए बोला कि आप एक रीडिंग लेके आ जाइए, ठीक है, तो आप रीडिंग ले करके वहाँ से आ रहे हैं, तब तक आप शायद हो सकता है पॉइंट वन या फिर कोई भी पॉइंट वैल्यू आप मिस कर जाएं, तो वो ब्लंडर एरर्स में आ जाते हैं। आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, आपको प्रॉपर इनकी डेफिनेशंस भी मैं बताऊंगा, पहले समझा देता हूँ चीज़ों को। ठीक है, तो टाइप्स ऑफ एरर्स में ये बेसिकली थ्री टाइप्स की एरर्स होती हैं। Measurement error further two parts में डिफाइंड होती हैं, जिसमें हम लोग एक सिस्टमेटिक एरर्स होती हैं, सेकंड हमारा रैंडम एरर्स होती हैं। ठीक है, सिस्टमेटिक एरर्स जो होती हैं वो हमारा फिर से फोर पार्ट में डिफाइन की जाती हैं, instrumental errors, environmental error, observational errors and theoretical errors. ठीक है, तो अभी मैं Measurement एरर को बता देता हूँ। Measurement एरर क्या हो जाता है कि अगर आपको मैंने बोला कि आप एक इंस्ट्रूमेंट है उसका Measurement करिए, ठीक है, तो अभी आप Measurement करने में अगर कोई एरर कर देती तो वही एरर क्या कहलाएगी, Measurement एरर कहलाएगी। अभी नेक्स्ट क्या होती है कि ये दो टाइप्स में फर्दर नोटिफाइड होती हैं या फिर फर्दर ये बटी हुई होती हैं। तो एक होता है सिस्टमेटिक एरर एंड एक होता है रैंडम एरर। रैंडम एरर्स क्या हो जाता है कि ये हमसे होती ही रहती हैं, यदा कच कदा होती ही रहती हैं। तो इन एरर्स को हम लोग रैंडम एरर्स में कैलकुलेट करते हैं। और सिस्टमेटिक एरर्स क्या होती हैं, जो हमारे सिस्टम या फिर जो हमारा इंस्ट्रूमेंट है उसके वजह से जो एरर होती है उसे हम लोग सिस्टमेटिक एरर कहते हैं। नेक्स्ट, ये सिस्टमेटिक एरर्स जो होती हैं फोर टाइप्स में हमारी डिफाइंड होती हैं। जैसे मैं आपको बता भी चुका हूँ कि इंस्ट्रूमेंटल एरर क्या हो जाती हैं, जो एरर्स हमारे इंस्ट्रूमेंट के वजह से होती हैं। आप समझ सकते हैं कि अगर इंस्ट्रूमेंट में ये कोई हमारा एक इंस्ट्रूमेंट है, समझ लीजिए वोल्ट मीटर है। अभी वोल्ट मीटर में जो अंदर हमारा मैकेनिज़्म लगा होगा, अगर उसमें कोई हमारा मैकेनिज़्म में कोई दिक्कत है तो उस वजह से अगर कोई हमारी एरर हो जाती है कैलकुलेशन में तो उसे क्या कहेंगे, इंस्ट्रूमेंटल एरर कहेंगे। नेक्स्ट हमारी क्या हो जाती है, एनवायरमेंटल एरर। एनवायरमेंटल जो एरर होती है ये हमारी ह्यूमिडिटी यानी कि वायु की नम नमी जो होती है, इनके कारण जो वायु में टेम्परेचर हो जाता है एनवायरनमेंट में, इन सब के कारण ये एनवायरमेंटल एरर्स हमारी बनती हैं। ऑब्जर्वेशनल एरर्स क्या हो जाती हैं, वही एरर्स हो गई जो मैं आपको पहले भी डिफाइन कर चुका हूँ कि मैंने आपको बोला कि आप कोई एक Measurement या फिर किसी भी इंस्ट्रूमेंट से किसी क्वांटिटी का Measurement करके लाइए, तो आप Measurement करने में आपने गलती कर दी, आपको जो आपका जो ये होता है इंडिकेटर, आपका इंडिकेटर था 90 में, आपने 91 नोट कर लिया किसी वजह से, तो ये क्या किसमें कैलकुलेट होगी, ऑब्जर्वेशनल एरर्स में। और ये थियोरेटिकल एरर्स जो होती हैं ये क्या होती जाती हैं कि जैसे हम कैलकुलेशन करते हैं प्रैक्टिकल के टाइम में, तो उन प्रैक्टिकल के टाइम में कैलकुलेशन करने में जो एरर हो जाती हैं वो हमारी किस में आती हैं, काउंट होती हैं, थियोरेटिकल एरर्स में काउंट होती हैं। चलिए वन बाय वन हम लोग इसकी बेसिक डिफिनेशन को समझ लेते हैं, जिससे आपको एग्ज़ाम टाइम में लिखना जो है वो इजी हो जाएगा और आप प्रॉपर नोट्स को भी प्रिपेयर करते हुए चलिएगा। ग्रॉस एरर्स का यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने मार्किंग कर दी है, शायद आपको वीडियो में दिख भी रहा होगा। तो बस आपको इतना ही चीज़ समझना है, बाकी ये सब एक्सप्लेनेशन है, ये सब आप अपने मन से भी कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं हिंदी में चीज़ इंग्लिश को देख के जो हिंदी मीडियम का बच्चा है वो डरेगा नहीं, मैं चीज़ों को हिंदी में ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए ये नोट करने के लिए है, बाकी हिंदी मीडियम वाले मेरी वॉइस के थ्रू भी अपने नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हैं। और आप लोगों के लिए एक ऑफ़र मैं प्रेजेंट करता हूँ, अगर मेरे जब मेरे वन थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे मेरे चैनल पे, वन थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे, तब मैं आपको जो भी यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ उसके प्रॉपर आपको नोट्स भी प्रोवाइड करना चालू कर दूंगा, जिससे आप अपने नोट्स को भी प्रिपेयर कर सकें और एग्ज़ाम टाइम में आपको रिवीजन करने में कोई दिक्कत ना हो। तो अगर आप चाहते हैं कि जो मैं यहाँ पे आज आपको पढ़ा रहा हूँ या फिर जो भी आने वाले फर्दर वीडियोज़ में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, आप उसके प्रॉपर नोट्स चाहते हैं, हैंड रिटन नोट्स हों या तो फिर कंप्यूटर बेस्ड नोट्स हों, जैसे भी मुझसे हो पाएगा मैं वो अगर आप प्रोवाइड करूं, तो उसके लिए ज़रूरी क्या है कि आप मेरे चैनल पे वन थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर आप पहले कराइए, देन आपके लिए वो नोट्स अवेलेबल कराए जाएंगे। तब तक के लिए मैं जैसे पढ़ा रहा हूँ आप वैसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए वो नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रॉस एरर के बारे में मैं आपको पढ़ा देता हूँ। ग्रॉस एरर क्या होती है? Gross error are caused by mistake in using instruments और मीटर्स। यही मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था कि जो ग्रॉस एरर होती हैं वो इंस्ट्रूमेंट्स के यूज़ करने के समय में हो जाती हैं आपकी। ब्लेंडर एरर्स क्या होती हैं? ब्लेंडर एरर्स यहाँ पे मैंने आपको ट्री डायग्राम में बताया था। तो ब्लेंडर एरर क्या होती हैं आपकी? These errors are caused by faulty recording और due to wrong value while recording a measurement और measuring a scale of a 14 a digit while reading a scale. मतलब कि जो ब्लंडर एरर्स होती हैं वो स्केल में Measurement करते समय गलती हो गई। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो ये हमारा एक स्केल है, मैंने आपको बोला कि 4.7 की आपको लाइन खींचनी है, मतलब 4 सेंटीमीटर 7 mm की आपको लाइन खींचनी है। तो आपने यहाँ को तक की आपको लाना चाहिए था, लेकिन आपने क्या किया, थोड़ा सा आगे तक ले आए किसी, या आप तिरछा देख रहे थे तो आपकी आंखों का व्यू वगैरह आगे पीछे हो गया, तो इस वजह से क्या हो गया, ब्लेंडर एरर्स हो गई। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ये डेफिनेशन को भी नोट डाउन कर सकते हैं और हिंदी मीडियम वाले बच्चे मेरी वॉइस को फॉलो करते हुए अपने नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हैं। मैंने फर्दर आपको बता ही चुका हूँ, अगर आप नोट्स चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, मेरे चैनल पे 1000 प्लस सब्सक्राइबर्स करवाने होंगे, मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कराना स्टार्ट कर दूंगा। रिटन नोट्स रिटन होंगे या फिर कंप्यूटर बेस्ड नोट्स होंगे, उसके लिए मैं तब देखूंगा। हालांकि आपको उससे पहले आपको ये टर्म एंड कंडीशन को फॉलो कराना है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारा Measurement एरर। मैंने यहाँ पे आपको बताया भी था Measurement एरर ट्री डायग्राम में पहला ग्रॉस एरर होती है, दूसरा ब्लेंडर एरर होती है, फिर थर्ड हमारी Measurement एरर होती है। तो Measurement एरर क्या होती है? The measurement error is the result of the variation of the measurement of the true value. Usually measurement error consist of the random error and symmetric error, right. तो ये चीज़ होती है हमारी Measurement एरर की, मतलब कि जो हमारी ट्रू वैल्यू के आसपास की जो एरर हो जाती है वो हमारी क्या कहलाती है, Measurement एरर में कैलकुलेट होती है, राइट। मैंने पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अभी यहाँ पे ट्री डायग्राम को अगर मैं आपको फिर से दिखाऊं तो measurement error is furtherly notified into two parts, that is symmetrical errors and random errors. So symmetrical errors क्या होती हैं और रैंडम एरर्स क्या होती हैं, यहाँ पे देख लेते हैं। सिमेट्रिकल एरर क्या होती है, यहाँ पे डेफिनेशन लिखी हुई है। Symmetrical errors due to fault in the measuring device, मतलब कि जो सिस्टमेट सिमेट्रिकल मैं इतनी देर से बोल रहा था, सॉरी फॉर दिस गाइस।
सिस्टमेटिक जो एरर होती हैं वो हमारी जो डिवाइस होती है उसके Measurement की वजह से हमारी यहाँ पे ये सिमेट्रिक सिस्टमेटिक एरर जो होती है ये प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो सिस्टमेटिक एरर आप रिलेट भी कर सकते हैं कि सिस्टम की वजह से ही कुछ एरर हुई होगी। सिस्टमेटिक एरर जो होती है फर्दर ही फोर पार्ट्स में डिवाइड होती है, जो कि हमारे इंस्ट्रूमेंटल एरर होती है। इंस्ट्रूमेंटल क्या हो जाती है, due to wrong construction of the measuring instrument, मतलब कि जो हमारा इंस्ट्रूमेंट होता है अगर उसका गलत कंस्ट्रक्शन किया गया होगा तो हमारा इंस्ट्रूमेंटल एरर्स के वो अंतर्गत आ जाता है। एनवायरमेंटल एरर्स क्या हो जाती हैं, वे एरर्स होती हैं जो हमारे प्रेशर, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी मतलब कि नमी जो होता है, इन सब के कारण से जो एरर हमारी प्रोड्यूस होती हैं वो हमारी एनवायरमेंटल एरर्स के अंदर आते हैं। ऑब्जर्वेशनल एरर्स क्या हो जाती हैं, वो एरर्स होती हैं जो कि due to wrong observation and reading in the instrument, मतलब कि जो हमारे ऑब्जर्वेशन होता है या फिर रीडिंग हम लोग लेते हैं उस समय में जो हमसे एरर्स होती हैं वो ऑब्जर्वेशनल एरर्स में आती हैं। एंड नेक्स्ट हम लोग मूव करते हैं हमारा थ्योरेटिकल एरर्स। वही थ्योरेटिकल एरर्स वही हो गई जो आप कैलकुलेशन वगैरह करते हैं या फिर थ्योरी में आप एरर कर देते हैं, वो हमारी थ्योरेटिकल एरर्स के अंतर्गत आती हैं। रैंडम एरर्स क्या होती हैं हमारी, रैंडम एरर्स में आप ये समझ सकते हैं due to noise tiredness in working person, मतलब कि जो काम कर रहा होता है हमारा लैब में इंसान, अगर उस नॉइज़ बहुत ज़्यादा है लैब में या फिर थका हुआ इंसान है तो उससे रैंडम एरर्स हो जाती हैं उससे, तो वो जो ये सब एरर्स होती हैं वो रैंडम एरर्स के अंदर में आती हैं। तो जो भी मेरे यहाँ पे ट्री डायग्राम पे एक्सप्लेन किया गया था सारी एरर्स मैंने आपको डिफाइन कर दिया है। आशा करूँगा आपको चीज़ें समझ में आई हुई होंगी। अगर अभी तक आपने मेरा WhatsApp group, Telegram group join नहीं किया तो बिल्कुल डेफिनेटली आप उसे ज्वाइन कर लीजिए ताकि फर्दर बी टी यू पी की अगर कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो मैं आपको वहाँ पे अपडेट कर सकूँ। और साथ में अगर कोई भी डाउट बनता है तो आप मुझसे मेरे सोशल मीडिया पे पूछ सकते हैं, सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। EIM की बुक नहीं है आपके पास, डाउनलोड करना चाहते हैं उसकी भी लिंक आपको दे दूंगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने आपको एरर्स के बारे में बता दिया है। और नोट्स वगैरह चाहे अगर आप चाहते हैं तो वन थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर आपको कराने होंगे, राइट। तो चलिएगा अभी अपने इस वीडियो को हम लोग स्टॉप करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे टाइप्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।